जौनपुर में सोनपापड़ी कारखाना का ताला तोड़कर कमरे में रखा लाखों का माल चोरों ने पार कर दिया। कारखाने के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे को क्षतिग्रस्त करते हुए डीवीआर लेकर फरार हो गए। सूचना पर पहुँची पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। शाहगंज कोतवाली क्षेत्र के ताखा पूरब गाँव में सोनपापड़ी कारखाने का ताला तोड़कर लाखों का चोरी करने का मामला सामने आया है। कारखाने के मालिक ने बताया कि बंद कमरे में रखा सत्तर बोरी से अधिक मैदा, रिफाइंड तेल व पांच टीन पापड़ी लेकर चोर फरार हो गए। चोरी की वारदात को अंजाम देकर चोरों ने कारखाने के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे को क्षतिग्रस्त करते हुए डीवीआर भी लेकर मौके से फरार हो गए। सूचना पर पहुँची पुलिस ने मामला की जांच पड़ताल में जुट गई है। आप भी देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट को Narad Return News पर।
क्या मामला था आपका? क्या हुआ था?
सुबह हम आए थे अपने यहाँ कारखाने कारखाने पे आने के बाद यहाँ ताला तोड़ दिया गया था। यहाँ से सत्तर पचहत्तर बोरी मैदा था मंगाए थे और पच्चीस टीना रिफाइन मंगाए थे जिसमें कि चार टीना रिफाइन बचा भी था। चार टीना रिफाइन उठा ले गए और रक्षाबंधन तक काम चला। रक्षाबंधन के बाद यही स्टार्ट करने जा रहे थे। आज जब आए हैं सुबह तो देखे हैं कि वहाँ ताला टूटा पड़ा और मैदा गायब हो गया यहाँ से। तकरीबन मैदा बहत्तर बोरी गायब हो गई, तीन बोरी वो भी एक बोरी जिसमें कि खुली है और दो बोरी लेटी हुई है और ये बहत्तर बोरी मैदा चली गई है जिसमें कि चार चार टीना सोमपापड़ी भी उठा ले गए और एक टुल्लू पंप जो हैंड पंप में लगता है वो भी उठा ले गए और तीन कैमरा उठा ले गए हैं और डीवीआर भी लेके चले गए।
ये घटना जानकारी कब हुई आपको?
ये घटना की जानकारी हमें सुबह नौ बजे हुई है।
पुलिस आई थी?
पुलिस आई थी। पुलिस आई है साढ़े दस बजे के बाद, ग्यारह बजे के बाद।
लगभग कितने का नुकसान हुआ, कितना चोरी लगभग है?
लगभग इसमें चोरी तकरीबन डेढ़ लाख रुपए का हुआ है। एक एक सवा लाख रुपए का।
किस अच्छा किस चीज़ का ये कारखाना था ये?
ये सोमपापड़ी का कारखाना था।
कहाँ है ये?
ताखा पूरब में।
क्या नाम आपका?
श्रीयंश जायसवाल।
इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विवेक जुड़ गए। विवेक, क्या है पूरा मामला?
और बिल्कुल आपको बता दूँ, पूरा मामला जो है शाहगंज कोतवाली क्षेत्र के तारा ताकापुरम गांव का बताया जा रहा है, जहां पर सोमपापड़ी कारखाने थी और बंद पड़े सोमपापड़ी कारखाने को चोरों ने निशाना बनाया है। सोमपापड़ी कारखाने के बंद मकान में जो है सत्तर से अधिक बोरी मैदा, रिफाइंड तेल और पाँच टीन सोमपापड़ी और जो है टुल्लू पंप जो है चोर लेकर फरार हो गए हैं। सोमपापड़ी कारखाने के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे को भी चोरों ने क्षतिग्रस्त कर दिया, उसे भी अपने साथ ले गए और डीवीआर को भी चोर लेकर फरार हो गए। जब कारखाने की मालिक मालिक घटना की जानकारी हुई तो उसने थाने पर जाकर पुलिस को शिकायत पत्र दिया, वही पुलिस मौके पहुंची, मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। रिसु आपको बता दूं, जौनपुर में के शाहगंज में पहला चोरी का मामला नहीं, अभी दो दिन पहले ही चोरों ने चार पाँच दुकानों को ताला तोड़कर जो है जो है निशाना बनाया था, उसमें भी हजारों चोरी घटनाएं सामने आई थी, लेकिन एक बार फिर लाखों की चोरी घटना सामने आई है। हालांकि पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। जी।